नमस्कार आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल चीना हिंदा किचन में अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें तो चलिए देखते हैं आज की रेसिपी आज हम बनाने वाले हैं बच्चो की फेविट बाजार में मिलने वाली ओरेंज डॉली या ओरेंज पॉपसिकल्स जिसको हम चुसकी भी बोलते हैं और इसको बनाने के लिए हम यूज़ करें हैं टाइंग का इंस्टन ओरेंज फ्लेवर डिंक पाउडर आप रसना भी उस कर सक होते हैं बहुत इसी रेसिपी है और रेजल्ट्स बिल्कुल मार्केट जैसे ओरेंज डॉली जैसे हैं बिल्कुल ही आसान है इसे बनाना चलिए चल्दी से बनाना शुरू करते हैं एक बड़ा बॉल ले लेंगे और इसमें हम डालेंगे आधा लीटर पानी अगर आप मेज लीटर वाला टैंग का ओरेंज फ्लेवर आप मैंगो या कोई भी फ्लेवर ले सकते हैं और इसको हम पानी में अच्छे से मिक्स कर देंगे जो मैं टैंग का पैक यूज कर रही हूँ ये 30 रुपीज वाला 100 ग्राम पैक है इसे हम एक लीटर ओरेंज रिक बना सकते हैं लेकिन पॉप्सिकल्स बनाने के लिए इसमें मैंने आधा लीटर पानी ही उसकिया है क्योंकि एक लीटर पानी अगर हम इसमें डाल देते हैं त फ्लेवर और मीठा दोनों ही कम हो जाते हैं मैंने इक लीटर पानी उसकर के देखा हुआ है यानि 1 लीटर पानी उसकर के मैंने पुप्सिकल्स बनाई थी तो वह परफेक्त नहीं बनी थी थी थोड़ाचा फ्लेवर भी कम था और मीठा अगर तब ही आप अब अगर आपको एड़ करना होगा और उसको अच्छे से आप मिक्स करके डिसॉल्व कर देना और यहां ओर इंच रिंग हमने रेडी कर लिया है अब इनको डालेंगे मोल्स में या फिर ग्लास में मेरे पास आइसक्रीम मोल्स नहीं है तो मैं इसलिए यहां पर चार ग्लास ले रही हू चोटे-चोटे काच के ग्लास है यह आप स्टील के ग्लास में भी बना सकते हैं तो हम इनको आधा-धा फिल कर देंगे और इंस ट्रिंग के साथ आधा लीठर पानी से हमारे यहां पर 6 पॉप्सिकल्स बनकर तयार हो जाएंगी और अब हम इनके बीच में फिक्स करनी होगी आइस क्रीम स्टिक्स लेकिन अगर हम अभी से आइस क्रीम स्टिक्स डाल देंगे तो यह फिक्स नहीं होगी बीच में वलकि साइड में गिर जाएंगी तो हम क्या करेंगे पहले इन ग्लास को दो घंटे के लिए फ्रीजर में रख देंगे और जब ही हमारे आइस क्रीम और आप देख सकते हैं जब मैं आइस्क्रीम स्टिक्स को पॉप्सिकल के बीच में रख रही हूं तो यह बिल्कुल अराम से फिट हो रही है यानि के गेर नहीं रही है तो अब इसके बाद हम इनको दुबारा फ्रीजर में रखेंगे अच्छे से सेट होने के लिए लगभग 4-5 गंटे लगेंगे और यह अच्छे से सेट हो जाएगी 4-5 गंटे फ्रीजर में रखने के बार हमारी पॉप्सिकल अच्छे से सेट हो चुकी है अब आप इनको डी मोल करना है यानि के गलाश नमे से निकालना है अगर आप ice cream molds यूज़ करेंगे तब तो यह ऐसे ही अराम से निकल जाएंगी लिखिन अगर हम glass यूज़ करें हैं तो हमें इनको निकालने के लिए थोड़ इसी देर के लिए यानि कि सिर्फ एक से दो मिनट के लिए normal temperature water में dip करना होगा glasses को तो मैंने ही आप पर एक बड़ा बर्तर ले लिया है और इसमें मैंने tap water ले लिया है यानि कि normal regular water जो कि गरम या घंडा नहीं है और अब हम popsicles को अराम से glasses में से निकाल सकते हैं आप देख सकते हैं कितनी अच्छी shape और कितना अच्छा color आया है इनका जब आप taste करेंगे तो I'm sure आपको बाजार वाली popsicles से बहतर ही लगेंगी है तो बहुत ही easy recipe है या आप देख सकते हैं कितनी असानी से हमने घर पे orange popsicles बना लिए आप किसी भी flavor के बना सकते हैं और अपने बच्चों को surprise कर सकते हैं तो आप भी जल्दी से try कर लीजिए इनको घर में बच्चे तो बहुत ही खुश हो जाएंगे और ऐसी और tasty easy quick recipes के लिए आप मेरे चैनल चीना in the kitchen को visit कर सकते हैं वहां आपको बहुत सारी amazing recipes देखने के लिए मिलेंगी और मेरे चैनल को subscribe करना मत भूलना बल आइकन को भी जरूर दबा देना जिससे कि आपके पास मेरी हर नहीं वीडियो का notification या message पहुत सके The end